Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो गाइस, आज हम इस वीडियो में बनाएँगे यहाँ पर अफगानी सलवार, जो कि आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। तो मैंने भी सोचा कि ना मैं भी एक ऐसा ही वीडियो बनाकर देखूँ। तो कि मैंने यहाँ पर ये वाला जो कपड़ा लिया है गाइस, ये वाला मेरे पास पूरा सूट का थान था, यानी कि एक पूरा कपड़ा था जिसमें सूट का भी जॉइंट था, दुपट्टा भी था और साथ ही ये वाली सलवार थी। अगर आपको इस टाइप की सलवार बनानी है तो आपको कम से कम दो मीटर कपड़े की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं दिखा देती हूँ, ये कम से कम मेरे पास दो मीटर से थोड़ा सा आधा इंच यानी कि सवा दो मीटर के समथिंग ये वाला मेरे पास कपड़ा है, पूरा दो मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है। और ये जो नीचे बॉर्डर है ये देख ही सकते हो, मैं दोनों तरफ यहाँ पर बॉर्डर आया हुआ है। तो ये बॉर्डर मैं नीचे की तरफ सलवार में बॉटम में यूज़ में लूँगी ताकि मुझे अलग से कोई डिज़ाइन नहीं बनानी पड़ेगी। और जो इस कपड़े की विड्थ है वो भी आप देख सकते हो, यहाँ पर इसकी विड्थ कम है। तो पहले मैं यहाँ से बॉर्डर को अलग कर दूँगी, दोनों साइड के बॉर्डर को हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों कपड़े यहाँ पर कट कर लिए, यानी कि दोनों बॉर्डर अलग कर लिए हैं। अब हमें यहाँ पर इसकी विड्थ कम है तो पहले हम विड्थ देख लेंगे। अगर आपके पास विड्थ ज़्यादा है तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से रखा है और यहाँ पर मैंने टू फोल्ड यानी डबल बार जो डबल बार फोल्ड किया है, ये फोर फोल्ड में है। और यहाँ पर मैं लेंथ दिखा देती हूँ, यानी कि जो नीचे का बॉटम है इसको मैंने यहाँ पर मेजर करते हुए मेरा यानी कि पूरा सलवार की लंबाई यहाँ पर मेरे आसानी से निकल रही है। जितना आपको बॉटम रखना है उतना ही आपको इसमें माइनस करना है। साथ ही देखो मैंने नीचे से माइनस कर दिया है और ऊपर से मैंने बेल्ट का भी माइनस कर दिया है। तो जो बीचे का सेंटर का पार्ट है वो मेरे इजीली पूरा पिक्स रहेगा, तो मैं इसको कहीं से भी कट नहीं कर रही हूँ। और नीचे मोहरी की तरफ से जो हम मोहरी रखेंगे, यहाँ से मैंने सात इंच पे निशान लगाना है और सात इंच से कम से कम नौ इंच आगे से हमें निशान लगाना है, यानी कि हमारा यहाँ से कम से कम पंद्रह से सोलह इंच ही नीचे की मोहरी का हिस्सा रहना चाहिए। अब ऊपर हमें यहाँ आसन की तरफ से इस तरीके से पंद्रह इंच में निशान लगाना है, ऊपर छः इंच निकालते हुए यानी बेल्ट का माइनस करते हुए, और यहाँ से इस तरीके से दोनों निशानों को मिला देंगे। अब इन निशानों को यहाँ से मिलाते हुए इनकी कटिंग कर लेंगे। और जो इसकी लेंथ है, अगर आपके पास कपड़ा विड्थ में ज़्यादा है तो आप यहाँ से इसमें जो बॉर्डर है उसका भी निकाल दें और ऊपर से यहाँ पर बेल्ट का भी निकाल दें। तो मेरे यहाँ पर मैंने एडजस्ट करते हैं, यानी कि मेरा जितना मेजरमेंट है, यानी चार इंच मेरी बेल्ट थी, इसमें नीचे मोहरी आएगी तो चार इंच मोहरी आने के बाद ये छत्तीस इंच रहेगा टोटली। और ऊपर से हमारा यहाँ पर छः इंच ये आ जाएगी बेल्ट तो मेरे यहाँ पर फुल लेंथ मुझे मिल जाएगी। तो मैंने अपने हिसाब से यहाँ पर ले लिया है। अगर आपके पास कपड़े की विड्थ ज़्यादा है तो आप अपने अकॉर्डिंग ले लें। और यहाँ से हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ सेंटर से एक कट लगा देंगे दोनों साइड से, ऊपर और नीचे की तरफ़ से। अब हमें यहाँ पर इस तरीके से क्रोच एरिया जो हमारा है यहाँ पर हमें निकालनी है और जो कि म्यानी। अगर आप म्यानी नहीं लगाना चाहते तो आप ऐसे सीधा भी स्लेट रख सकते हो। मैं यहाँ पर म्यानी इसलिए लगा रही हूँ ताकि जब कभी आ, कोई बैठे इसको पहनकर इस तरीके से पहनने के बाद इसको बैठेंगे तो ये खिंचाव नहीं लेगा और बिल्कुल हमारी सलवार यहाँ से खुलेगी नहीं और सिलाई नहीं खुलेगी। तो इस तरीके से म्यानी को नीचे से तीन इंच चौड़ा समथिंग करते हुए और इस तरीके से इसको कट कर लेना है वी शेप में। अब इसको ज्वाइंट कैसे करना है ये देखें मैं बता देती हूँ। सबसे पहले हमें एक पाई का हिस्सा लेना है इस तरीके से, फिर मोरी को इस तरीके से रखना है। सॉरी, यहाँ पर जो म्यानी है उसको इस तरीके से रखना है। अब एक हिस्से पे जोड़ते हुए दूसरे पाइची को लेना है और इस तरीके से दूसरे वाले हिस्से पर इसको ज्वाइंट कर देना है। सेम ऐसे ही दूसरी वाली म्यानी को भी हमें इसी तरीके से लेना है। पहले एक हिस्से पे ज्वाइंट करना है, फिर दूसरे वाले पैनल को लेना है, उस पैनल को इस तरीके से इस पर सीधा करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने मियानी को अटैच कर दिया है और ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई लगा दी है ताकि अच्छे से हमारी मियानी का जो कपड़ा है फुला फुला न रहेगा और अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले हमें बेल्ट लेना है। तो बेल्ट के लिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से पहले ज्वाइंट कर लिया है कपड़े में। अब साइड से मैंने एक एक बार किनारे से इसको फोल्ड कर लिया है। जितने आपकी बेल्ट की कमर है उतना आप यहाँ पर बेल्ट को कट कर ले। और यहाँ पर ये देखिए मैंने यहाँ से बेल्ट की लंबाई ली है, ये देखिए तीन इंच तो मुझे यहाँ पर फोल्डिंग के लिए चाहिए और नीचे जो एक्स्ट्रा है वो साढ़े छः इंच है, यानी कि आधा इंच हमारे नीचे की तरफ़ से सिलाई में जाएगा तो छः इंच कंप्लीट हमारे यहाँ पर बेल्ट बनकर तैयार हो जाएगी। गाइस अगर आपको बेल्ट बनानी है तो जितना फिटिंग आपका कमर का है उससे आप तीन से चार इंच लूजिंग लेते हुए बेल्ट को कटिंग करें। अब इस तरीके से देखिए नेफे को जब हम फोल्ड करेंगे तो साढ़े छः इंच इसकी चौड़ाई रहेगी और आधा इंच नीचे की तरफ़ से सिलाई में चला जाएगा। और जो हमने यहाँ पर फोल्ड किया है वहाँ से इस तरीके से सिलना है तो चले मैं दिखा देती हूँ आपको कैसे सिलना है। तो मशीन पे मैं आपको अच्छे से यहाँ पर समझा देती हूँ। सबसे पहले ये देखिए मैंने दो निशान लगाए हैं और इन दोनों सिलाई को इस तरीके से जो हमने निशान लगाया दूसरी साइड पर रखना है, इस तरीके से निशान लगाना है। और दोनों सिलाई को इस तरीके से मिलाते हुए नीचे की तरफ़ से हमें थोड़ा सा अंदर की तरफ़ से सिलाई लगानी है, यानी कि जो हमारे सिलाई हमने पलटी है उससे थोड़ी दूरी पर हमें सिलाई लगानी और वापस पलटते हुए एक सिलाई और लगा देंगे। अब इसको हम इस तरीके से ओपन करेंगे और दोनों साइड की सिलाई को इस तरीके से अंदर की तरफ़ फोल्ड करेंगे और एक एक सिलाई और लगा देंगे ताकि ये अंदर की तरफ़ एक बार और फोल्ड हो जाएगा अच्छे से। अब दूसरी साइड से भी इसी तरीके से सिलाई को पलटेंगे और इस पर भी इस तरीके से सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए अच्छे से यहाँ पर फिनिशिंग दोनों साइड से बराबर हो चुकी है। अब यहाँ से जो हमारा हमने कितना फोल्ड करना है बेल्ट को, यानी कि नेफा कितना फोल्ड करना है, इतना हमें यहाँ पर रख लेना है। और यहाँ से इस तरीके से सिलाई को लॉक करते हुए इसको फोल्ड करते जाना है और नेफे की पट्टी को भी हमें यहाँ पर रेडी कर लेना है। तो ये देखिए गाइस, हमारी बेल्ट बनकर तैयार हो चुकी है फिनिशिंग के साथ में। ऊपर से ये देखो थोड़ा सा नक्का भी ओपन है। अब हमें यहाँ पर सलवार के पैनल लेने हैं और जो कि हमने यहाँ पर मियानी का जो जॉइंट है सेंटर का, वहाँ से सेंटर से हमें बेल्ट के सेंटर को मिलाना है और यहाँ से सेंटर से सेंटर मिलाते हुए पहले इसको स्टिच करना है। तो सबसे पहले फ्रंट पार्ट में हमें जो प्लेट डालनी है वो पहले हम, मैं अपनी तरफ़ डालूँगी, यानी जो प्लेट का डायरेक्शन रहेगा वो ये वाली मेरी तरफ़ रहेगी और जो अगले वाले पैनल का यानी दूसरी वाली जो साइड रहेगी उस पर मैं अपने से आगे की तरफ़ प्लेट डालना शुरू करूँगी। तो यानी कि जो प्लेट का डायरेक्शन है दोनों सीधा करने के बाद प्लेट के दोनों डायरेक्शन अप, सेम अपनी तरफ़ होनी चाहिए, यानी कि दोनों एक दूसरे की तरफ़ आमने सामने प्लेट के डायरेक्शन होनी चाहिए। तो ये देखिए दूसरी साइड यहाँ से शुरू हो चुकी है और यहाँ से जो मैंने पहले उस वाली साइड पे मैंने अपनी तरफ़ फोल्ड किया था, अब मैं अपने से आगे की तरफ़ इस तरीके से प्लेट डालूँगी और इस पर इस तरीके से प्लेट डालते हुए इसको रेडी कर लूँगी। अब यहाँ पर प्लेट डालने के बाद इसको हम वापस दोबारा से पलटेंगे और इसको सीधा करते हुए एक ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई और लगा देंगे ताकि ये अच्छे से प्लेट हमारी सेट हो जाएगी और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में हमारे यहाँ पर सिलाई नज़र आएगी। तो एक सिलाई इस तरीके से पूरे राउंड करते हुए इस पर सिल देंगे। तो ये देखिए फाइनली हमारी बेल्ट इसमें अटैच होकर रेडी हो चुकी है। अब बारी आती है हमारे नीचे की मोहरी का, यानी कि जो पायजे की मोहरी होती है उसको रेडी करना है। तो यहाँ पर एक मैंने अस्तर का कपड़ा लिया है, मुकरम का कपड़ा लिया है और जो डिजाइनर हमारा कपड़ा था मोहरी का वो वाला कपड़ा लिया है। अब पहले इस पर हमें मुकरम को पेस्ट करना है। तो जहाँ तक हमारी डिज़ाइन है वहाँ तक किनारे तक इसको रखना है और पहले इस पर हमारा जो मुकरम है उसको पेस्ट कर देना है। अब उसके बाद हमें यहाँ पर अस्तर वाला कपड़ा लेना है और अस्तर वाले कपड़े को हमें मुकरम के नीचे की तरफ़ रखना है, यानी कि दोनों पार्ट को हमें नीचे की तरफ़ रखना है इस तरीके से। और जैसे हमारी सीधी साइड पे जो डिज़ाइन है वहाँ की बिल्कुल किनारे से हमें इस पर सिलाई लगानी है ताकि जो हम पलटेंगे इसको तो हमारी जो डिज़ाइन है वो अंदर की तरफ़ नहीं जाए, बिल्कुल किनारे पर आए हमारी डिज़ाइन। जैसे कि इस तरीके से ये देखिए मैंने पलटते ही बिल्कुल हमारे किनारे पे इसकी डिज़ाइन है और पलटने के बाद भी एक किनारे पर और सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर नीचे की पायजे की मोरी जो है इस तरीके से कंप्लीट कर लेनी है और यहाँ पर जो ऊपर की तरफ़ से हमारा मुकरम का हिस्सा है वो भी बिल्कुल पिक्स आया है। अब जो ये ऊपर की तरफ़ की किनारे की डिज़ाइन है वहाँ से हमें इस तरीके से समोसे वाली जो लेस होती है जिसको पिज़्ज़ा बोलते हैं उसको हमें यहाँ पर अटैच कर देना है। आप चाहे तो लगाना चाहे तो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहे तो आपकी मर्ज़ी। मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको डिज़ाइन कर रही हूँ। तो इस तरीके से इसको अटैच कर देना है। जब हम इसको पलटेंगे और सीधा करेंगे तो मुकरम की तरफ़ या अंदर की तरफ़ इस तरीके से चला जाएगा। अब जो नीचे का अस्तर है, यानी कि जो अस्तर की लाइन है, ये देखिए मैंने पहले इसमें लाइन ड्रॉ कर ली है कि ये कहाँ तक इसमें सिलने में आएगा। तो इतना कपड़ा पहले यहाँ पर इसमें लाइन बना लेनी है। अब यहाँ से हमें पाइची को लेना है और जो हमारे नीचे का मोहरी का सेंटर है उस सेंटर से पाइची के सेंटर को मिलाते हुए इस तरीके से किनारे से एक इंच यानी कि किनारे से इस तरीके से एक इंच तक हमें सीधी सिलाई लगानी है। अब यहाँ से हमें प्लेट बनाना शुरू करना है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं कि आप ऊपर जैसे डाला है वैसे ही यहाँ पर नीचे भी ऐसे ही प्लेट डालें। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर डायरेक्शन ले सकते हैं प्लेट का। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने बिल्कुल सेम प्लेट डालने हैं, यानी कि सेम डायरेक्शन रखा है प्लेट का। अब इस तरीके से पलटेंगे और ऊपर से बेल्ट को यानी कि जो हमारे नीचे का पाइजे की मोरी है ऊपर की तरफ़ से भी इसको एक सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए हमारी मोरी बनकर रेडी हो चुकी है, नीचे की तरफ़ का बॉर्डर बनकर रेडी हो चुका है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ में बनकर रेडी हो गया है। तो एक सिलाई और लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने डबल डबल सिलाई लगा के इसको लॉक कर दिया है अच्छे से और फिनिशिंग के साथ में और बिल्कुल डिज़ाइनर ये वाली मोरी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हमें इसमें फिटिंग लगाना है। तो फिटिंग लगाने के लिए दूसरी वाली मोरी को भी रेडी करना है। तो सेम ऐसे ही इसको भी यहाँ पर रेडी कर लेना है अटैच करके। तो ये देखिए मैंने दोनों मोहरी को यानी दोनों साइड की मोहरी को मैंने रेडी कर लिया है। अब इसको फिटिंग लगाना है तो यहाँ पर जितनी आपकी मोहरी की गोलाई रखनी है उसका आप हाफ़ करते हुए यहाँ पर निशान लगा लें। मेरे यहाँ पर तेरह इंच पे मैंने साढ़े छः इंच पे मार्किंग करते हुए इस तरीके से इसको लॉक करते हुए सिलाई को यहाँ पर फिटिंग का मार्किंग कर लेंगे। और इस पर सिलाई लगाते जाएँगे। और जहाँ तक हमारी यहाँ पर जो हमने मियानी लगाई उसकी सिलाई को, मियानी की सिलाई को बिल्कुल बराबर रखेंगे। दोनों साइड के आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल बराबर करते हुए कपड़े को यहाँ पर मियानी तक इसको इस तरीके से सिलना है और इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी जो अफ़गानी सलवार है, ये बनकर कंप्लीट हो गई है गैस और बहुत ही आसान तरीका है इसको बनाना। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में बनके रेडी हुई है। यानी कि ये मेरे पास जो सलवार थी उसका मैंने यहाँ पर इसी तरीके से इसको बनाकर रेडी किया है। इसका सूट भी था गैस, मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया क्योंकि सिंपली वो सूट था, वो तो सिंपल वाला सूट सभी को आता है। तो गैस वीडियो कैसा लगा? अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ऐसी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। And thanks for watching my video guys. तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।